अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर में देखने जा रहे हैं कि हम साइंस से रिलेटेड लिटरेचर की किताबों को क्लासरूम में कैसे ला सकते हैं और बच्चों को साइंस के कॉन्सेप्ट वाया लिटरेचर कैसे इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। क्या हमारे पास इसका कोई क्राइटेरिया मौजूद है? बिल्कुल हमारे पास कुछ क्राइटेरिया मौजूद है। आज जो हम टीचर्स को बता सकते हैं कि जब वो बच्चों के लिए अपनी लिटरेचर की क्लास में और लिटरेसी क्लासरूम के अंदर किताबें लेके आएंगी और वो जिसमें साइंस के कॉन्सेप्ट होंगे तो उन किताबों को कैसे चूज़ किया जाए, कैसे पिकअप किया जाए। इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने सबसे पहले ये आती है कि जो भी आप किताब चूज़ करने जा रहे हैं एज अ टीचर, उसका जो थीम है, उसका जो टॉपिक है, वो साइंस का थीम होना चाहिए। आ, उसमें साइंस का जो कॉन्सेप्ट है वो एक सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होना चाहिए जिसे आप जज कर सकें कि ये कॉन्सेप्ट साइंस का ही कॉन्सेप्ट है, कोई और कॉन्सेप्ट नहीं है। और टीचर को जिस चीज़ की ज़रूरत है आ, वो ये है कि जब आप बुक चूज़ करते हैं तो आप ये देखें कि आपकी जो क्लास है, क्या वो किताब के अंदर जो टॉपिक मौजूद है वो आपके बच्चों के कॉग्निटिव लेवल के मुताबिक है, आ, क्या बच्चे जो हैं उससे वो इन्फॉर्मेशन वाकई सीखने के आ, उस लेवल पे हैं या नहीं है, उनका डिफ़िकल्टी लेवल क्या है उस किताब के अंदर, आ, बच्चों की रीडेबिलिटी लेवल क्या है उस किताब के अंदर जो कहानी लिखी गई है और उसमें जो लैंग्वेज यूज़ की गई है, क्या बच्चे उस लेवल की रीडिंग कर सकते हैं और ये उनकी रीडेबिलिटी लेवल के मुताबिक है या नहीं है। डेफिनेटली किताब की रीडेबिलिटी लेवल ज़रूर बच्चों के लेवल के मुताबिक होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप बच्चों में लिटरेसी स्किल्स डेवलप कर रहे हैं, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग और लिसनिंग की। और अगर बच्चे किताब पढ़ ही ना सकें तो ना तो वो साइंस का कॉन्सेप्ट समझ पाएंगे, ना वो लिटरेसी स्किल्स को डेवलप कर पाएंगे। मेजॉरिटी जो हमारे स्टूडेंट की है, हमने ये देखनी कि क्या वो ये किताब अकेले पढ़ लेगी या वो मेरी मदद से ये किताब पढ़ सकती है। और बच्चों को अगर मैं ये किताब बावाज़ बुलंद रीड अलाउड के तरीके से पढ़ के सुनाऊँ तो क्या बच्चे ये समझ लेंगे। सो ये तमाम चीज़ें आपके सामने किताब को चूज़ करते हुए होनी चाहिए। आ, अब आप किताब को कैसे जज कर सकते हैं कि ये बच्चों के लिए अप्रोप्रिएट किताब है या नहीं है? आ, इसके लिए डेफिनेटली आप क्लास में ऑलरेडी पढ़ा रहे हैं, आप अपने बच्चों को जानते हैं, आपके जो पुराने लेसन प्लान्स हैं आप उनमें देखें कि बच्चों को किस किस्म की बुक्स आपने ऑलरेडी इंट्रोड्यूस करवाई हैं। आ, आप बच्चों से गुफ्तो शनीद करते रहते होंगे, डिस्कशन करते रहते होंगे साइंस के कॉन्सेप्ट्स के बारे में, आ, उन्होंने किस किस्म के सब्जेक्ट पढ़े हुए हैं, किस किस्म के साइंस के कॉन्सेप्ट और थीम जो है आप क्लास में ऑलरेडी इंट्रोड्यूस करवा चुके हैं। उसके अलावा वो टेक्निक्स और वो एबिलिटीज़ जो आप जिसके थ्रू पढ़ाते रहे हैं, आप उनको देखिए कि उनमें से कौन सी टीचिंग टेक्निक बेहतर होगी और बच्चों में क्या एबिलिटीज़ हैं, किस तरीके से हम इंटरेस्टिंग तरीके से साइंस बेस्ड किताबें जो हैं, स्टोरी बुक्स बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं।
क्रिटिकल फीचर्स के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि जब आप कोई भी साइंस की किताब क्लास के लिए लेने जा रहे होते हैं तो आपने ये ज़रूर देखना होता है कि ये बुक कब लिखी गई थी, इसका टाइमलाइन क्या था और इसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो कितनी एक्यूरेट है और जो कंटेंट दे, दिया गया है उसकी क्वालिटी क्या है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप ये देखिए कि उसकी डेट क्या है, वो कब पब्लिश हुई थी, उसकी कॉपीराइट डेट क्या है। आ, उससे आपको पता चलेगा कि ये जो इन्फॉर्मेशन इस किताब के अंदर मौजूद है क्या ये आउटडेटेड तो नहीं हो चुकी। मिसाल के तौर पे आ, हम सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं तो अब हमें ये भी देखना पड़ेगा कि अब सोलर सिस्टम की जो किताब आपके पास है क्या उसके अंदर प्लेटो अभी भी प्लैनेट है या वो चेंज हो चुका है। सो मिसकंसेप्शंस आपको चेक करनी पड़ेंगी साइंस की किताब में कि कहीं आपने कोई ऐसी स्टोरी बुक तो नहीं ले ली जो फिक्शन के ऊपर बेस्ड है और उसके अंदर साइंस के कुछ मिसकंसेप्शंस मौजूद हैं। अगर हैं तो आपने बच्चों को एक्सप्लेन करनी है कि ये क्यों है और ये कैसे सही हो सकते हैं और क्या आपकी एक्चुअल साइंटिफिक फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन मौजूद है। आप ये भी ज़रूर जज कीजिएगा कि कई बच्चों की स्टोरी बुक्स ऐसी होती हैं जिसमें जानबूझ के ऑथर मिसकंसेप्शन को लेके आता है ताकि बच्चे समझ सकें कि ये मिसकंसेप्शन है, और कई बुक्स में ये मिसकंसेप्शन जो है ऑथर नहीं बताता, तो वहाँ आपका रोल है एज अ टीचर कि आप उस मिसकंसेप्शन को immediate after reading the book बच्चों के साथ डिस्कस करें, आ, उसके facts and figures, actual facts and figure और एक्यूरेट फैक्ट्स एंड फिगर्स बच्चों के साथ शेयर करें और उसको डिस्कस करें और उन मिसकंसेप्शन को ख़त्म करने की कोशिश करें।